हिमाचल के बिलासपुर जिला में एम्स जा रहे भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष J P Nadda का काफिला रोकने पर पुलिस कर्मचारियों के परिजनों के खिलाफ सदर थाना में मामला दर्ज किया गया है। आपको बता दें कि बीते कल पुलिस कर्मचारियों के परिजन नालागढ़, सोलन और हमीरपुर जिला से बिलासपुर पहुंचे थे। ये लोग भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष J P Nadda के वहां पहुंचने से कुछ देर पहले ही मौके पर पहुंचे और नड्डा के काफिले को रोका। पुलिस कर्मचारियों के परिजन हाथों में hashtag justice for HP police के बैनर लिए खड़े थे। ये सभी लोग गाड़ी के आगे आ गए। करीब एक मिनट के लिए उन्होंने नड्डा का काफिला रोके रखा और उन्हें ज्ञापन सौंपा। हालांकि इन लोगों को नड्डा ने आश्वासन दिया कि उनकी बात सुनी जाएगी। इसके बाद काफिला आगे बढ़ा। J P Nadda की सुरक्षा में हुई चूक पर बिलासपुर के पुलिस अधीक्षक एस आर राणा से डीजीपी संजय कुंडू ने रिपोर्ट तलब की है। डीजीपी ने उन्हें 24 घंटे के भीतर मामले को लेकर रिपोर्ट सौंपने के आदेश जारी किए हैं। एसपी बिलासपुर आज रिपोर्ट सौंपेंगे। इसके साथ ही एडीजीपी अशोक तिवारी को मामले की जांच करने के लिए कहा गया है। उन्हें जांच रिपोर्ट 48 घंटे के भीतर सौंपनी होगी। एम्स में ओपीडी शुभारंभ मौके पर नड्डा एक दिवसीय दौरे पर बिलासपुर पहुंचे थे। लुहणू मैदान में उनका हेलीकॉप्टर उतरने के बाद पुलिस जवानों के परिजन थोड़ी दूरी पर एकत्र होने शुरू हो गए। कुछ ने जस्टिस फॉर एचपी पुलिस के बैनर पकड़े हुए थे। काफिला जैसे ही लुहणू मैदान से एम्स की तरफ जाने लगा तो कुछ लोग काफिले की तरफ सुरक्षा घेरा तोड़कर बढ़ गए। काफिला रोकने की उन्होंने पूरी कोशिश की। काफिला रोकने पर उन्होंने नड्डा को मांग पत्र सौंपा। पुलिस जवानों के परिजनों का कहना था कि सभी विभागों में कार्यरत लोगों का अनुबंध काल कम किया गया है, लेकिन पुलिस कर्मचारियों को राहत नहीं दी गई। अब उन्हें केंद्र सरकार से उम्मीद है, इसीलिए उन्होंने नड्डा को ज्ञापन सौंपा है। जिला पुलिस ने 10 लोगों को थाने में तलब किया था, लेकिन उन्हें पूछताछ के बाद छोड़ दिया गया है। इनमें से 6 नालागढ़, 2 सोलन और 2 बिलासपुर जिला से संबंधित थे। हैरानी की बात यह है कि कई आतंकी संगठनों की धमकियां और जेड प्लस सिक्योरिटी होने के बावजूद कुछ लोग काफिले तक पहुंचे और जस्टिस फॉर एचपी पुलिस के पोस्टर दिखाए। जैसे ही उन्हें देखकर नड्डा की गाड़ी रुकी तो काफी संख्या में लोगों ने उनकी गाड़ी को घेर लिया। सुरक्षा घेरे में हुई चूक की गाज किसी अधिकारी पर गिरना तय माना जा रहा है।
इस मामले में पुलिस ने इन पुलिसकर्मियों के परिजनों के खिलाफ मामला दर्ज किया है। पुलिस जवानों के परिजनों पर धारा एक सौ सैंतालीस व तीन सौ इकतालीस के तहत मामला दर्ज हुआ है। इनकी संख्या दस थी। इस बारे में पुलिस अधीक्षक एस आर राणा का कहना है कि लोगों का ज्ञापन देने का तरीका गलत था। दस लोगों पर मामला दर्ज किया गया है और आवश्यक कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। वहीं भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष और अन्य मंत्रियों के काफिला रोकने के मामले पर पुलिस महानिदेशक संजय कुंडू ने कड़ा संज्ञान लिया है। उन्होंने इस मामले की जांच लॉ एंड ऑर्डर के एडीजीपी अशोक तिवारी को सौंपी है। एडीजीपी को येलो बुक के प्रावधानों के उल्लंघन के बिंदु पर जांच करने के आदेश जारी हुए हैं। साथ ही सुरक्षा तोड़ने को लेकर भी जांच की जाएगी। डीजीपी संजय कुंडू ने आदेश ये भी दिया है कि एडीजीपी मौके का दौरा करने के बाद विस्तृत रिपोर्ट सौंपेंगे ताकि उचित कदम उठाए जा सकें। भविष्य में वीआईपी के टूर को लेकर इस तरह की चूक ना हो, इसीलिए संजय कुंडू कड़े तेवर दिखा रहे हैं।